फालतू के जो कमेंट आप लोग करते हैं, जो स्टूडेंट को नहीं पढ़ना रहता है वो वही लोग जो हैं इस मतलब कि उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं वीडियो पे। मैं केवल उन्हीं स्टूडेंट को टारगेट में लेकर के चलता हूं जो स्टूडेंट मेहनत कर रहे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं, जिनको अपने भविष्य के लिए कुछ चिंता है, केवल मैं उन्हीं स्टूडेंट को पढ़ाऊंगा दोस्तों। हेलो स्टूडेंट, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Saraswati super classes में। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं और कैसे चल रही है आप लोगों की Board Exam ki taiyari? I hope कि आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की बोर्ड एग्जाम तैयारी खूब अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही टॉपिक है कि 15 November से पढ़ करके पंचानवे परसेंट कैसे लाएं, वो भी 2024 में अगर आप लोग क्लास ट्वेल्थ और 10th के स्टूडेंट हैं और Board exam 2024 देने वाले हैं तो आप लोग तीन महीने में, केवल तीन महीने में ही पढ़ करके topper कैसे बने, एक टॉपर स्टूडेंट कैसे बनते हैं, वो भी तीन ही महीने में पढ़ करके तैयारी करके। आप लोगों ने अभी तक क्या किया क्या नहीं किया ये मायने नहीं रखता है दोस्तों, केवल ये तीन ट्रिक अपना लीजिए। हाँ दोस्तों, इस वीडियो में तीन ट्रिक ही बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैं बता दूँ दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था शॉर्ट वीडियो के जरिए कि आप लोगों का जो वीडियो है दीपावली बाद आना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनली दीपावली हमारा बीत चुका है। हम, हम लोगों ने खूब अच्छे से दीपावली को मनाया, बहुत सारी मिठाइयाँ भी खाए और पटाखे भी फोड़े। तो दोस्तों हम लोगों ने बहुत सारा मौज मस्ती कर लिया है। तो अब मौज मस्ती करने का समय बिल्कुल भी नहीं रह गया है आप लोगों के पास। सबसे पहले तो मैं बता दूं आपके कितने जो महीने हैं कितने बीत चुके हैं। तो अगर आप लोग अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक बात मैं और बता दूँ दोस्तों, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग भी जानते हैं कि वीडियो बनाने में कितनी ज़्यादा मेहनत होती है। एक चीज़ मैं बता दूं, मेहनत जो मेहनत होती है आप लोग भी कर रहे हैं बोर्ड एग्जाम के लेकर के, और मैं भी आप लोगों तक वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं, तो इसमें भी मेहनत लगती है दोस्तों। तो मेहनत क्या चीज़ होती है यह तो आप लोगों को पता भी है खूब अच्छी तरीके से। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों मैं पहले बता दूं आप लोगों को कितने महीने आपके बीत चुके हैं दोस्तों। आपका जो एडमिशन हो जाता है मार्च में ही हो जाता है। मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, November में भी आपके कितने पंद्रह दिन बीत चुके हैं। टोटल पंद्रह दिन और बचे हुए हैं November में, मैं बता दूं। तो आपका जो पेपर होता है, बोर्ड एग्जाम जो होता है, बोर्ड परीक्षा, वो किस में होता है, फरवरी में। तो आपके पास समय कितना बचा हुआ है, पंद्रह दिन इसमें बचे हुए हैं November में। और मान के चलिए फरवरी में भी जो पेपर होता है वो पंद्रह तारीख के आसपास होना शुरू हो जाता है, डेट आ जाता है आप लोगों का। तो यहाँ पर मान चलिए सीधे सीधे आपका तीन महीने, कितना, तीन महीने, तीन महीना ही बचा हुआ है आपका बोर्ड पेपर होने में दोस्तों। आप लोग अब थोड़ा भी लापरवाही ना करके अपने Board Exam को ध्यान में रखते हुए आप लोग तैयारी अपना स्टार्ट कर दो। सबसे पहले दोस्तों मैं एक सूचना आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं कमेंट करते हैं, उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं वीडियो पे कि तुमको पढ़ाना नहीं आता, ऐसा नहीं आता, वैसा नहीं आता। तो मैं बता दूं ये जो फालतू के जो कमेंट आप लोग करते हैं, जो स्टूडेंट को नहीं पढ़ना रहता है वो वही लोग जो हैं इस मतलब कि उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं वीडियो पे। मैं केवल उन्हीं स्टूडेंट को टारगेट में लेकर के चलता हूं जो स्टूडेंट मेहनत कर रहे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं, जिनको अपने भविष्य के लिए कुछ चिंता है, केवल मैं उन्हीं स्टूडेंट को पढ़ाऊंगा दोस्तों। मैं सीधे सीधे बता दे रहा हूं। तो आप लोग अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो जानकारी अगर पाना चाहते हैं तो आप लोग पहले तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर नए भी हैं इस चैनल पर तो भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों चलिए हम जो तीन ट्रिक हैं मैं आप लोगों को बताता हूँ, वो तीन ट्रिक कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी कटपिट मत करिएगा, क्योंकि मैं वीडियो के बीच-बीच में कुछ ऐसे बातें बता बताया हूं जो कि आप लोगों को Board Exam में बहुत ही काम आने वाली हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से टिप्स हैं। देखिए यहाँ पर पहला टिप्स क्या है दोस्तों, आप लोगों को इस तीन महीने में क्या करना है, अगर पंद्रह November से आप अगर पढ़ करके पंचानवे परसेंट पाना चाहते हैं दोस्तों, या सौ परसेंट मैं गारंटी लेता हूं कि अगर आप लोग जो मैं बता रहा हूं अगर ये कर देंगे तो आप लोग पंचानवे परसेंट आप लोगों का कोई भी आने से रोक नहीं सकता है। देखिए पहला क्या चीज़ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तैयारी करें दोस्तों। देखिए जो पहला टिप्स क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की आप लोग क्या करिए, तैयारी करिए दोस्तों, जो कि आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं। देखिए मैं लिखा भी हूँ यहाँ पर, जो कि आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, इसी चैनल पर आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सभी का वीडियो मैं एक एक करके दोस्तों मैं वीडियो प्रोवाइड करूंगा आप लोगों तक दोस्तों। डेली आप लोगों को वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा दीपावली बाद, मैं पहले ही आपको बता दिया था। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं दूसरा टिप्स क्या है दोस्तों। बिना आपका समय बर्बाद किए मैं जल्दी जल्दी आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए दूसरा वाला क्या है, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में अंतर क्या है दोस्तों। आप लोग अगर इसको समझ गए तो आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगी अपनी तैयारी करने में Board Exam की। ओके, देखिए हार्ड वर्क तो बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, आठ आठ घंटे, नौ नौ, दस दस घंटे लेकर के ऐसे किताब कॉपी लेकर के बैठे रहते हैं और पढ़ते भी हैं, लेकिन उसको जो है दोस्तों अपने दिमाग में नहीं बैठाते हैं हमने आज पढ़ा क्या है, कितना पढ़ा है और क्या याद हुआ। ठीक, तो हार्ड वर्क के साथ साथ आप लोग क्या करिए, स्मार्ट वर्क करिए दोस्तों। स्मार्ट वर्क करने से क्या होता है, देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि तुलना करते हैं अपने दूसरे स्टूडेंट से दोस्तों।
देख कहते हैं कि वो दो घंटा तीन घंटा पढ़ करके एक टॉपर स्टूडेंट बन जाता है, लेकिन मैं वही नौ से दस घंटे आठ से दस घंटे पढ़ करके भी टॉप नहीं कर पाता हूँ। क्यों नहीं कर पाता हूँ दोस्तों? क्योंकि जो आपने पढ़ा है वो आपको आ नहीं रहा है। ठीक, आप आठ नौ दस घंटे पढ़ने के बावजूद आप लोग स्मार्ट वर्क करिए दोस्तों। स्मार्ट वर्क का मतलब होता है जितने भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनकी जानकारी रखना और उनको याद करना, उनको ही पढ़ना। और आप पूरी किताब पढ़ेंगे, आप लोगों के पास क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है, तो आप लोग करिएगा क्या, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी सॉल्व करिए, क्योंकि आप लोगों के पास समय बहुत कम बचा हुआ है। आप लोग अब पूरी किताब पढ़ने की कोशिश ना करें। मैं सबसे पहले यही बता दे रहा हूं कि आप लोग केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने पर ज़्यादा फोकस करिए। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे जहां से आप पाइए, आप लोग हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको चैनल के द्वारा भी मिल जाएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों वीडियो के जरिए। और मैं बता दूं, आप चाहे जहां से पाइए, केवल आपके Board Exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होना चाहिए बस। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हमारे ही चैनल से पढ़िए, आप चाहे जहां से पढ़िए दोस्तों, केवल आपको Board Exam में कितना पंचानवे परसेंट प्लस लाना है बस केवल। अगर आप लोग इतना काम कर ले रहे हैं तो आपको पंचानवे परसेंट प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो यह अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।